हालो फ्रेंट्स फ्रेज आप लोका स्वागात हैं फ्रेंड मैं हुने की पोर आप देखरें एमसे टेक यूटूब चैनल तो फ्रेंड इस ट्रीटल में हम डिसकास करेंगे जो मैं आभी आपको एक डाटबेस में पेक्तिली डिटेल्स देहांगा किस्तर आप अनलेटिक्स फर्म क्याट करके डिफरेंज डिटेल्स डिटेल्स लास्ट वीक, लास्ट मांथ और चार्स मेपवाईज डिटेल्स फ्रो शो कर सकते हैं जो मैं अभी इस डाटबेस में डिटेल्स इस्ट बाई स्टेप देखाऊंगा तो फ्रेंट आविदा अगर मैं इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ में बैल अकन को प्लेश करें ताकि आपको इस तका नीव वीडियों आपिशन सबस एह अनलेटिग सेज पहुझ और एद्टीक कराना अगर तो तो दमार्टीक सब्सक्राइब एपनमेंट लास्ट मांथ बील्स टोटेल और यह पैसेंस इन फुलो चार्ट और एपनमेंट्स डिफरेंट्स वीद पाई मांथ और यह बील ओफ पैसेंट टोटेल्स जो मैं अभी इसको डिटेस देखाऊंगा किस तरह मैंने यह फॉर्म एनलेरिस्ट को क्रियाट किया है सबसे पहले आपको देखाऊंगा फ्रेंट किन् sih मैंने किस तरह कर्याट किया है और उ teris लस्ट अचलिओस का क्वा पैसंटेंट्स से पहले अभी में देखाऊंगा यह 공 आपर्मेंट टेबल जो में डिफाना डिफेरेंट डेट वास इस टेबल में रिकोर्ट एड किया है पैमेंट स्पेशन डी टीप्मेंट डान और पैमेंट डान तो यह आपर्मेंट डेट यहां देख सकते हैं नेक्स्ट अभी मैं इसी आपर्मेंट टेबल से मैं view आप यहां देख सकते है जो मैं work in debt wise last 30 days means difference between current debt और यह debt functions minus 29 तो देन आप last 30 days का details record display कर सकते है यह है criteria code for displaying last 30 days records और यह है passions database tables उसके बाद difference फिलिस्ट को मैंने इस details area में add किया है उसके बाद work in debt में यह criteria code add किया है तो यह creator add करके कोई फी क्वारी में आप यह difference last month का details record display कर सकते हैं जो मैं आभी इसको click करूंगा तो देन देख सकते हो फ्रेंड यह है last records का details month देन देख सकते हो जन्वारी का यह 20 देड्स मैंने add किया था तो यह query patience last 30 days record डिस्प्ले हुआ है next friend आप ही में क्रेट करके देखाऊंगा प्रेसेंस लास्ट सेवेंड डिस्प्ले डिस्प्ले देख सकते हैं सेम कोड बाट यहाँ पर माइनेश 6 एड करना है बीट्विन देट फांक्शन एंड ट्रेट करेंट फांक्शन माइनेश 6 तो देन आप यह query में सेवेंडस रिकूंड डिस्प्ले देख सकते हैं और क्लिक क्लिक वरी पेसिंस लास्ट तो देंदेख सेब्न यह ब्राट यह लास्ट सेवेंडस में कोई रिकॉर्ट डिस्प्ले नहीं ये शरा येयर करें ये यूक्मेह भूर व्लीघ्ट करके दिखाऊंग हो वाईर्ट टूटे लग्लीद डिज भी राट गलीद?", तो देलेंदेखे तो फ्रेंड अपनमें, ये है आन एक्वारी क्वारी यह code add करना है between that function and that now functions minus 29 तो देन आप query total last month record display देख सेकते हैं click query total cash last month तो देन देख से तो फेरें यहाँ payments details two records है एक है January 23, 2021 और एक है 29 January 2021 तो इस तरह यह query total cash last month में record display कर सकते हैं तो फ्रें next अभी में आपको display कर के देखाऊंगा query total cash last week last week का code यह design view टेक सकते है add appointment stable अभी में च्वेल करते है यह करिड धर सकते हैं at appointment stable drag to the fill list, payment done, next appointment. next appointment date next appointment date or यह कर यहाँ यहाँ रेखल धर ड़ी में टेख तो यहाँ धर्फंशना है code between that function and that now functions minus 6 then of each query में total cash last week करे कोड़ दिशले सकते हैं यह है difference query details, design और अभी में query weekly apartment design view, तो यह देख सकते है, query weekly apartment design between that function और that now function minus 6, अब फ्रेंड एक form create करोंगा, analytics form, तो मैं यह analytics form को किस तर डिजन किया है, next अभी में आपको देखाऊंगा, सबसे पहले आपको form लेना होगा, उसके बाद form details area में, header में, यह analytics level add किया, उसके बाद एक admin text box लिया है, उसके बाद इस admin text box में, मैंने, यह code add किया है, go to the control source, click expression boulder, देन देख से तो d count, count passionately, और यह query patience, last seven days, next, patience level, उसके बाद यह control source text box को में, font size design किया है, 30, तो देन आप यह last week records, number count display देख सकते है, next, next, unborn text box में मैंने, code add किया है, go to the control source, d count, appointment id, under double quotation query, weekly appointment, next, difference, unborn text box, for displaying, last week, total bills, d sum, total sum functions, payment date, or payment dance, query, total cash, last week, details, sum functions, code, इस तरह add करना है, तो देन अब, last week का total bills, total amount result, इस unborn text box में, display कर सकते है, next, last month के लिए, same, इसी तरह, control source में जाना है, उसके बाद, decount, patience id, और यह query patience, last 30 days, query, code add करना है, next, patience, last month, decount functions, appointment id, query monthly appointment, next, bills, total, last month, amount result, display करने के लिए, decount functions, payment date, payment done, query total cash, last month, next, आभी फिरेंड, में, patience id flow, map, और flow chart, add किया है, देन देख सकते है, सबसे पहले, आपको, decision में जाना होगा, इसके बाद, decision से यह chart, drag करके, आपको, ऐसे ही, drag करना होगा, आपको, ऐसे ही, कोई एक, table, select करना है, उसके बाद, finish, click करके, आपको, इसको, edit करना है, next, go to the, charge, property sheet, उसके बाद, resource में, आपको, यह, same code, add करना होगा, click, resource, dot, dot, उसके बाद, patience database, next, यह field, list में, आपको, पहले, format, design करना है, that, format, work in that, shorted, shorted, or, triple D, for dead displaying, format, code, next, passionary, count, passionary count, display करेगा, उसके बाद, int, work in, date, next, click view, तुदेन देख सिखती हो, यह, कोईर विल्टर, count of passions, total number, difference, dead wise, display हुआ है, है, और, month wise, display हुआ है, next, same, उसी तरह से, आपको, यह, difference, appointment, map, charts, design view, दिखाऊंगा, go to the, row source, next, click, count of source, appointments, same, format, but, यह, appointment, date, field, add करना है, है, उसके बाद, shorted, appointment, id, appointments, some result, amount, display करने के लिए, some function, select करना है, उसके बाद, group by, int, appointment, date functions, तुदेन आप, view करेंगे, तो यह, sum of appointment, total, results, monthly wise, display कर सकती है, जिस्ता यह, चार्ट, map में, डिस्पले हुआ है, next, bill of questions, chart view, display करने के लिए, go to the property sheet, पहले आपको, ट्राइक करना है, चार्ट, उसके बाद, रोसोस में जाना है, then, appointments, table add करके, यह, format, display करना है, date functions, for month, display करने के लिए, triple M, और यह, appointment, date, payment done, appointment number, sum functions, add करना है, इसके बाद, जब एक्लिक करेंगे, few, to then, देख सकते है, sum of payments, difference, month wise, month, display, देख सकते हैं, तो इस तरह आप यह, analytics form, design करके, आप कोई फी, difference, और, charge map, query, results, display कर सकते हैं, जिस तरह आप मैंने, यह, database में, analytics करके, यह, patience inflow, appointments, below patience, last month, or last week, amount, result, display किया है, तो फुराँ, वीडियो अच्छे लेके तो, प्लिस लाइक करें, शेयर करें, और मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्यू फॉराच्छे,